तो हेलो वाट्स अप कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सब का आज की इस वीडियो में जहां मैं आपके साथ एक बहुत ही एहम मुद्धे पे बात करने वाला हूँ वो क्या है कि 1.5 डेज में सर याद आएगा नहीं आएगा 1.5 डेज में हमसे सवाल हो पाएंगे या नहीं हो मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ अक्टूबर का ही महीना था और मैंने अपने एक सीनियर को कॉल लगाया था उसकी ओल इंडिया रिंग 33 थी कॉल ठाया है मैंने आप मुझे एक बात बताओ कि आप जब पढ़ रहे थे तो क्या आप से ओडिट की चीज़े रिकॉल हो रह 30 marks के 30 marks के तो mcqs यह आते हैं तो अगर आपने अपने पूरे course को एक बार देख रखा होगा उस last 1.5 days में so it will become very very easy for you to score 24 and above यानि आप 24 नमबर तो कम से कम mcq में लिया होगे रही बात बाकी चीज़ों की जो आपके बाकी points होते तो उन्होंने उसमें मुझे बताया कि हाँ कुछ topics होते जो अपने से छूट जाते हैं क्योंकि तब तो मेरी बुक आई नहीं थी तम मेरे notes तो आये नहीं थे तो उनके पास उन्होंने तो बड़ी बड़ी मोडी मोडी बुक से बढ़ाए ठीक है तो मैं आपको simple सी बात यही कहने की कोशिश कर रहा हूं see the way we have covered the things be it inter audit be it your final audit आप ये सब चीजे कर पाऊगे ठीक है आप easily 1.5 टेज में कर पाऊगे but the point is ने को जब effort भी लगेगा न मेन हमारा focus ही होगा कि हम coverage कर पाए अगर coverage होगी तो वो 30 marks के जो mcqs है मैं हर बार पते बच्चों से एक ही बात सुनता हो जब भी वो exam देके आते सर mcqs में मज आ गया तो ये audit हो चाए law हो चाए आपका कोई भी और paper हो जहां पे mcqs है these will be the game changer for you ये आपकी नईया पाल लगाएंगे तो इन से आप एक comfort ले सकते हो गया इसमें तो कम सेका मुझे 80% score करना ही करना है ठीक है एक बार आपके 30 में से 24 mcqs में आ गए and trust me आ जाते हैं आ जा नमबर आएंगे जब आप ऐसे हाइफाइ लोगों से connected रहते हो तो आप भी हाइफाइ सोचने लग तो आपके भी हाइफाइ नमबर आते है ठीक है तो trust me when I saw through his videos मुझे क्या comfort आया पता है उस बंदे के ना theoretical से paper होता है descriptive वाले उसमें उसके अरलग बग 50-50% थे I think law में उसने कुछ 70 में से 30 score करा था ठीक है पर MCQ में ही secure 25-26 तो उसका overall score 100 में से 56 पहुँच गया तो that gave me a lot of comfort की भाई हो सकता है descriptive में हम 50-60% पर रहे भी जाए बट MCQ हमारे number आएंगे याएंगे अगर हमने चीजों को अच्छे से cover कर रखा है plus 1.5 days दिया ही इसलिए गया है आपको ये तो कहा नहीं न कि आप पहला paper दो और अगला paper आपने सीधा देना है बिना revise करें नहीं वो 1.5 days इसलिए दिया गया है ताकि आप वापिस चीजों को go through कर सको और ये न सारी चीज़े आपके back of the mind में stored रहती है तो ये चीज़े फिर आपको recall होंगी पर मैं एक बात बताओं आपको क्या दिक्कत कब आती है दिक्कत आती है जब हम panic कर जाते हैं आपने देखे होंगे अपने आसपास भी लोग की कभी न कुछ देखो किसकी जिंदगी sorted चल रहे है कभी ये सोचो अपने आपसे अभी मैं आपके साथ जो discussion कर र अगर आपका जो नजरी है वो एकदम cool है काम है like MS Dhoni MS Dhoni why he is the greatest captain because he has been cool he has been calm भले ही सबसे toughest situations मिलती हो cricket में वो एकदम काम रहता है तो मैं कहता हो अगर आप उस देड़ दिन में अभी आप काम रह लिए आपने एकदम cool and composure वाला अपना बना लियाना status आपको सारी चीज़े श काम होगे आपको automatically सारी चीज़े हैंगी आप looks उठाओगे चीज़ों का and things will you will see things getting done properly ठीक है तो कोई tension नहीं लेनी बिलकुल आपने घबराना नहीं है ठीक है just stay cool just stay calm सारी चीज़े आपको 1.5 डेज में याद आएंगी बट हाँ उसके लिए जो अभी का time है आपका October का just try to give your best जितने भी आपके theoretical subjects हैं जैसे audit हो गया law हो गया आपके inter में EIS हो गया SM हो गया इनकी जो revisions है na try to keep them as close as possible to your accounts की revision जैसे कि आपका group 1 में accounts रहेगा तो account से just पहले आप अपनी audit और law की revision schedule करो ठीक है या सिरफ आप group 2 दे रहे हो CA inter का ठीक है CA inter का अगर आप सिरफ group 2 दे रहे हो तो जो advance accounts की revision है उससे just पहले अपने EIS SM और audit की revision schedule करो so that वो आपके mind में जितना ज्यादा हो सके वो fresh रहे है बाकी तो या tension दी load नहीं है ठीक है हर बंदा इसी चीज़ के थूँ गुजर रहा है कि 1.5 days में handle हो गया नहीं होगा मैं बताओ होगा अगर आप अपने mind को handle कर हम 30 में से 24 भी ले आए मैं कहता हूँ 20 भी ले आए तो बाकी 70 में से का 20 भी नहीं ला पाएंगे मैंने का definitely ला पाएंगे तो बस आपने अपने आपको यह comfort देते वे चलना है and trust me things will get better things होगी और January में तो must result आए गया आएगा तो just stay cool, just stay calm, करते रो अपना काम से काम and सब एकदम बढ़िया होगा and yes चहरे पे smile बनाए रखना क्योंकि खुशी से बढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे तो लगे रो, मौज उड़ाते रो and wish you the best and yes अभी तगर वीडियो को लाइक नहीं गया तो do give it a like and stay subscribe to the channel for more such videos. All the best. बढ़ेंगे बढ़ेंगे तो